नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार हर माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि के दिन भगवान गणपति के निमित्त Vinayak chaturthi का व्रत किया जाता है। जब भी Vinayak chaturthi का व्रत मंगलवार को आता है तो इसे अंगारक गणेश चतुर्थी के नाम से जाना जाता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि दिसंबर 2021 में अंगारकी Vinayak chaturthi कब है, दिन व दिनांक क्या रहेंगी, चतुर्थी की तिथि क्या रहेगी, पूजा का समय क्या रहेगा और क्या है व्रत की विधि। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी Vinayak chaturthi और sankashti chaturthi व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। Vinayak chaturthi के दिन व्रती को सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए। Vinayak chaturthi की पूजा का समय दोपहर का होता है। दोपहर में सोने, चांदी, तांबे, पीतल या फिर मिट्टी से बने गणपति जी को आसन देकर चौकी पर विराजमान करें। उसके बाद प्रभु के समक्ष व्रत और पूजा का संकल्प लें। पूजा के बाद आरती करें, गणेश जी को सिंदूर अर्पित करें और ओम गंग गणपते नमः मंत्र का जाप करते हुए गणपति जी के मस्तक पर 21 दुर्वा दल अर्पित करें। इसके बाद 21 लड्डुओं का भोग लगाएं। इनमें से 5 लड्डू प्रतिमा के पास ही रहने दें और 5 ब्राह्मणों को दान कर दें। शेष लड्डू प्रसाद के रूप में वितरित करें। इसके बाद वहीं बैठकर श्री गणेश स्त्रोत, अथर्वशीर्ष, संकटनाशक स्त्रोत आदि का पाठ करें। ब्राह्मणों को भोजन कराए और उन्हें दक्षिणा देने के पश्चात शाम को स्वयं भोजन ग्रहण करें। मार्गशीर्ष Vinayak chaturthi साल 2021 में 7 दिसंबर 2021 दिन मंगलवार को है। मार्गशीर्ष शुक्ल चतुर्थी तिथि का प्रारंभ हो रहा है 7 दिसंबर की सुबह दो बजकर इकतीस मिनट पर समाप्ति होगी रात के ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर। पूजा का समय रहेगा 7 दिसंबर 2021 दिन मंगलवार को सुबह ग्यारह बजकर दस मिनट से एक बजकर पंद्रह मिनट तक। कुल अवधि रहेगी 2 घंटे 5 मिनट की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।